नमस्ते, हेलो। इस video में हम सीखेंगे कि Facebook की प्रोफाइल में video कैसे डालते हैं, प्रोफाइल पिक को video कैसे बनाते हैं। मेरा नाम एकता है। Facebook Profile में आप प्रोफाइल पिक्चर तो हमेशा से ही डाल सकते थे। हाल ही में Facebook एक नया फीचर लाया है। इसकी मदद से आप Facebook profile picture की जगह एक video डाल पाएंगे। ये फीचर अभी फिलहाल कुछ ही देशों में लॉन्च हुआ है और पहले ये आईफोन के लिए लॉन्च हुआ था, पर सभी कंट्रीज में Facebook इसे इंट्रोड्यूस कर रहा है। हो सकता है कि आपके देश में ये फीचर अभी ना आया हो, कुछ ही दिन में आ जाएगा। चलिए सीख लेते हैं कि Facebook Profile में video कैसे डालते हैं। यहाँ मैं सैमसंग नोट का इस्तेमाल करने वाली हूँ, जो एक एंड्रॉयड फ़ोन है। ये रहा मेरा Facebook. मैं इस पर क्लिक करके इसे खोल लेती हूँ और अब ये Facebook खुल गया। यहाँ पर ऊपर ये 3 बार्स है, यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और अब ये है व्यू your profile, इधर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए, ये हमारा प्रोफाइल खुल गया। अब हम यहाँ क्लिक कर लेते हैं जहाँ लिखा है एडिट। तो ये देखिए, एक डब्बा सा खुल गया। यहाँ पर आपके पास 4 अलग अलग ऑप्शंस हैं। video के लिए आपको ऊपर की 2 पर ध्यान देना है। यहाँ लिखा है take a new profile video. अगर आप चाहें तो आप अपने फ़ोन के कैमरा से इसी वक्त video को रिकॉर्ड कर सकते हैं। चलिए पहले हम ये वाली ऑप्शन चूज करके सीख लेते हैं। यहाँ पर मैं क्लिक कर देती हूँ और ये देखिए, ये मेरा जो फ्रंट का कैमरा है ये खुल गया। और अब मैं इसमें अपना फेस ला सकती हूँ या फिर कुछ और भी ला सकती हूँ। मैं यहाँ पर ये एक टेडी बेयर सा ले आई हूँ और अब मैं ये लाल रंग के बटन पर क्लिक कर देती हूँ, जो है रिकॉर्ड का बटन। ये देखिए, यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो ये रिकॉर्डिंग जो है ये शुरू हो गई। Hello, how are you. आप चाहें तो आप इसे दोबारा से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। चलिए वापस गए। अब मैं ठीक से इसे रिकॉर्ड कर देती हूँ और आप ऊपर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको एक ब्लू कलर की बार सी दिखेगी जिसमें कि आपको video की प्रोग्रेस दिखेगी और ये लगभग 6 से 7 सेकंड का video हो सकता है। चलिए ये मैं दोबारा से रिकॉर्डिंग कर लेती हूँ। Hello, how are you, welcome to Kya Kaise, thank you, bye.
चलिए अब मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देती हूँ और अब ये आपको बोल रहा है your thumbnail is public and will appear as your profile picture in places like news feed. अब ये जो 7 सेकंड का video है उसमें से नीचे जो है आपको कुछ कुछ स्क्रीनशॉट्स दे दिए गए हैं। आप इनमें से कोई भी चूज़ करके उसे अपना थंबनेल बना सकते हैं। तो हम यहाँ पर किसी को चूज़ कर लेते हैं, जैसे कि इसको मैंने क्लिक किया। इधर देखते हैं और कौन-कौन से हैं। यहाँ पर I think सबसे पहले वाला ही ठीक लग रहा था, तो मैं उसे ही सिलेक्ट कर लेती हूँ और यूज़ के बटन पर क्लिक कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये जो है video जो हमने अभी अभी रिकॉर्ड किया था, ये हमारी प्रोफाइल पिक्चर की जगह पर आ गया है और अब ये video हमारी प्रोफाइल पिक्चर में लूप में प्ले होता रहेगा। अब यहाँ पर आपके पास एक और ऑप्शन भी है, आप चाहें तो आप फ्रंट कैमरा की जगह यहाँ पर पीछे के कैमरा को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। कैसे? ये देखिए, यहाँ पर क्लिक किया और अब वो बोल रहा है take a new profile video. हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। तो ये देखिए, ये जो है यहाँ पर ऊपर एक आइकन है, ये स्वैप है। आप चाहें तो आप सामने के कैमरा और पीछे के कैमरा के बीच में स्वैप कर सकते हैं। यहाँ पर जब आप क्लिक करते हैं तो ये देखिए, ये अब मुझे फ्लोर दिखना शुरू हो गया। ये रहा मेरा प्रिंटर और ये मेरी वॉल पे एक पेंटिंग है। तो आप सामने के कैमरा में से भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। प्रोसीजर बिल्कुल वही है, तो मैं यहाँ पर आपको दोबारा से नहीं दिखाने वाली। चलिए इसे हम फिलहाल बंद कर देते हैं। और अब ये मेरा पुराना वाला जो profile video है ये चल रहा है। आप चाहें तो आप यहाँ पर एक नया video भी अपलोड कर सकते हैं। अगर आपकी गैलरी में कोई अच्छा सा video है जो आपको किसी ने व्हाट्सएप पर भेजा या आपने खुद अपने किसी पिक्चर्स के साथ कोई स्लाइड शो बनाया है तो आप उसे भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। मैं उसे प्रेफर करती हूँ क्योंकि आप प्रोफेशनली प्रोड्यूस्ड या अच्छा सा एक video यहाँ पर डाल सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा एमेच्योरिश लगता है, पर ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको किस तरह का video पसंद है। अब मैं यहाँ पर एक पहले से बना हुआ video अपलोड कर लेती हूँ। मैंने एक स्लाइड शो बनाया है जो मैंने एक ऐप से बनाया था जिसका नाम है वीवा वीडियो। आप चाहें तो आप कोई 7 सेकंड का video यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। चलिए पहले मैं यहाँ पर एडिट पर क्लिक कर देती हूँ और अब ये मेन्यू सा खुल गया। अब यहाँ पर ये है अपलोड वीडियो और फोटो, तो हम इधर क्लिक कर देते हैं और अब ये हमारी गैलरी खुल गई। आप यहाँ से किसी भी video को जो आपने पहले से प्रिपेयर किया हुआ है उसे चूज़ कर लीजिए।
ये देखिए, ये आ गया मेरा video. अब मैं यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर लेती हूँ और नीचे जो हैं कुछ थंबनेल्स आ गए हैं, आप चाहें तो आप उनमें से किसी को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसे सिलेक्ट कर लेती हूँ। ये देखिए, ये मोमेंटो बीच में लिखा है, लेकिन ये एक जो मैंने ऐप यूज़ करी थी उसमें ये बीच में आता है, तो कोई बात नहीं, हम इसे ही रखते हैं और बस यूज़ के बटन पर क्लिक कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये जो है ये हमारी प्रोफाइल फ़ोटो की जगह पर video आ गया और ये वो video है जो मैंने स्लाइड शो की एक ऐप जिसका नाम है वीवा वीडियो उससे बनाया था और ये video मेरी प्रोफाइल फ़ोटो में अब सेट हो गया है। तो अब कोई भी अगर आपके Facebook Profile पर आता है तो उन्हें फ़ोटो की जगह पर ये वाला video लूप में प्ले होते हुए दिखेगा। दो बातें हैं जो आपको बतानी ज़रूरी हैं। देखिए, फ़िलहाल ये video सिर्फ 7 सेकंड या 7 सेकंड्स के लिए ही हो सकता है। अगर आप 7 सेकंड से लंबा video अपलोड करेंगे तो आप उसे अपलोड कर ही नहीं पाएंगे, आपको कोई एरर आते रहेगा। दूसरी बात, आप इस वीडियो प्रोफाइल को केवल मोबाइल से ही फ़िलहाल अपलोड कर सकते हैं, लेकिन इसे मोबाइल और पीसी दोनों से देखा जा सकता है। ये हैं हमारे कुछ और पॉपुलर वीडियोस। स्क्रीन पर क्लिक करके आज कुछ नया सीख लीजिए। आपके कमेंट्स, सवाल और सुझाव मैं रोज़ पढ़ती हूँ। उन सब के लिए बहुत बहुत thanks. उम्मीद है आपको ये video पसंद आया। अगर हाँ तो YouTube में Like का बटन ज़रूर दबाइए और उसे शेयर करना मत भूलिए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नए वीडियो की जानकारी और नोटिफिकेशंस पा सकते हैं। Kya Kaise देखते रहिए और सीखते रहिए। Thank you. धन्यवाद।